इसकार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका विजिनर्स एजूकेशन पॉइंट में बहुत दुनोबाद आज ये लेक्चर आपके लिए आया है और इसमें हम पढ़ाएंगे आज भेस्टर चार के बारे में 6 मार्क्स और 15 मार्क्स के सारे क्वेशन इसमें कवर हो एथिक्स में आता है तब भी कवर हो जाएगा तो चली हम देखते हैं इसमें मैं आपके लिए बेसिक फैक्ट लाई हूं कि अगर आपको ब्रिष्टा चार से लेटेट कोई भी क्वेशन आता है तो आप उनमें ये फैक्ट पुट अप करके और अपने क्वेशन को अच्छ पीड़क ब्रिष्टाचार में क्या होता है और पीड़क ब्रिष्टाचार में बल द्वारा जवरन बसूली की जाती है बंदू की नोक पर होने वाला ये ब्रिष्टाचार होता है और वहीं कपटपून ब्रिष्टाचार में रिश्वत लेने वाला और रिश्वत देने व होने वाला है जैसे अधिकारी को दोरा कि लोग सीवकों दोरा जमीन प्रइबात की प्रइस्टाउर्ट्थ में और मेरे दैवने दोनों ही मिले हुए हैं तो हम कुछ fact लेखेंगे अगर भ्रष्टाचार एक आदत है इसमें जैसे ही कोई व्यक्ति भ्रष्टाचार आचरण में सनलिप्त होता है तो वह नैतिक मूल्यों की छरण का प्रतीक है जब व्यक्ति के हिर्दाय से नैतिक मूल्यों का पतन होने लगता है तब व्यक्ति भ्रष् प्रष्टाचार के बीज समाज के अंदर तक इस प्रकार खोखला कर चुके हैं कि समाज एवं शाषन तंत्र का अभिन नंग हो चुका है ब्रष्टाचार के बीज समाज के अंदर इस तरह प्रविश कर चुके हैं कि यह समाज और शाषन का अभिन अंग बन चुका है यह लाइन का प्रीयों कर सकते हैं कि जब तक नैतिक मुन्ले की आचरन का अचरण को नहीं अपनाया जाता तब तक स्वस्त्य परिदार्ण की यह आशकरन बेका, उमीर कोन भारत देश्पपर हो और इसके लिए उपाई किया कि जा सकते हैं सबसे पहले उपाई ये किया जा सकते हैं कि इमानदार जो व्यक्ति हैं उनको इमानदारी का सर्टिफिकेट दें ताकि जो ब्रहष्ट व्यक्ति हो और इमानदार व्यक्ति हो उनके मद्य अंतर किया जा सके इमांदारी का सम्मान हो इमांदार व्यक्तियों के निर्णईों को माना जाए और उनकी गलतियों को छमा किया जाए सामाजिक दवाव उत्पन करना होगा ब्रेष्ट और इमानदार व्यक्तियों के मद्य सामाजिक दवाव उत्पन करना होगा जो ब्रेष्ट व्यक्ति हैं अगर हम इमानदारी को सम्मान देना चालू कर देंगे इमानदार व्यक्तियों के निर्णयों को मानेंगे इमांदारी का सर्टिफिकेट देंगे तो इससे जो ब्रिष्ट विक्ति हों पर नेतिक दवावत्पन होगा और वह अच्छा काम करने के लिए प्रेरित होंगे फिर है इसके लिए जो एक राइटर है रजनी कुठारी इनकी पुस्तक का नाम है भारत का मध्यमबर्ग इन्हों ने इसमें लिखा है कि मध्यमबर्गी महिलाओं का उत्पेरक होना पतियों के लिए नुकसान दाई है मतलब मध्यमबर्गी महिलाएं पतियों को ब्रेस्ट आचन करने के लिए प्रेरित करती हैं क्योंकि उब्भुकतावादी संस्क्रती के अंतरगत यह माना जाता ह कि हम जतना अच्छे कपड़े पहनेंगे जतने अच्छे गहने पहनेंगे हम जतना दिखाएंगे हमारा स्टेटस उतना ही अच्छा होगा तो एक लाइन और लिख सकते हैं कि भरस्टा चार आज के समाज में स्टेटस सिंबल बन चुका है फिर राजिक अभिभावक है प्रश जतने बन तरоль और राजिक अभिभावक है अता वैं परिवार ना रखने की बात करते हैं राजिके अभिभावक को क्योंकि जब यक्ठी का परिवार होता है तब परिवार की अनुसर, उसकी इक्षाएं बड़ती उसकी जरुएते बढ़ती हो और महीलाओं को तो प्रिरख माना गया है अगर प्रशासने का दिकारी का परिवाद नहीं होगा तो ना तो उसमें इतना लालाच होगा और ना ही वह भरष्ट आचरण करने के लिए उत्तरदाई होगा फिर नेक्ष्ट दुराचरण के लिए दंडित चाहिए और अच्छे आचरण के लिए पुरिष्कत किया जाईए एक जो सबसे वड़ी समस्या यह है भरेष्ट आचार की कारण ब्रश्ट चार में कि जो ब्रश्ट चार से सम्मनित कानून है वह उतने प्रासांगिक नहीं है और दूसरा कि अभी कम ही व्यक्तियों को सजा हुई जब कि वन थर्ड राजनीती में और वन थर्ड शाशन तिंद में जो ब्रश्ट चार है वह व्याप थे अंदर से अंदर तक यह बितरत हुआ है मतलब प्रसारेत हुआ है ब्रश्टाचार का आचरण तो अभी इन मेंसे कुछ ही व्यक्तियों के लिए सजा हुई है और जो सजा का प्रारूफ है वह भी कठो नहीं है जिसके कारण जो लोग सिवक हैं ब्रश्टाचारण करने में ब् फिर भ्रश्टाचारी समाज हिस से ज्यादा निजी हित को अधिक मातों देते हैं जिस प्रकार एक गंदी मचली सारे तालाब को नश्ट कर देती उसी प्रकार कुछ ब्रश्टाचार व्यक्ति सारे प्रशाशन तंद्र को भ्रश्ट दर्श आते हैं पूरा प्रशाशन तं कि निजी है ना दे कर नियुक्त को जादा मच त देती हैं कि फिर ब्रश्टाचारम नमारश्टा-रूपन मतलब ब्रश्टाचार्य को जीन देतीा हैं। जैसे ब्रश्टाचार में निक्रिष्ट प्रकृति के कार्यों की सिक्रती जैसे टेंडर में ऐसे माल का इस्तेमाल करना जो की निक्रिष्ट प्रवित्ती का हो फिर सारवजनिक धन इबंबस्तुओं का दुरूपयों करना ठेकिदार कंपनियों के हितों में काम करना फिर आए के सामर्थ से अधिक संपत्ती रखना जितनी आए हो सकती हो से अधिक संपत्ती रखना फिर कुछ और फैक्ट है एशिया महादीप में ब्रश्टचार वरिश्वत खोरी में भारत पहले नंबर पे है ट्रांस्पेरेंसी इंटरनेशनल में भारत की रेंकिंग अस्थीवे स्थ मतलब भारत में बहुत ब्यापक इस्तर पर भष्टाचार का फैलाओ है तो दोस्तों आज के इस लेसन में इतना ही और विडियो समय समय पर प्रोवाइड कराने की कोशिश करूंगी और इसी नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है विनर्स एजूकेशन पॉइंट उसको भी आ मैं आपको और वीडियो प्रोवाइड कराती रहूंगी थैंक यू फॉर वाचिंग